गैस सबसे पहले अगर आपको डेली करेंट अफेर्स चीए जैसे कि मैंने पिछली वीडियो 17 माई को अपलोड कर दी थी अपने चैनल पे उसी तरीके से आपको अगर डेली की करेंट अफेर्स चीए जैसे आज 18 माई है आज की करेंट अफेर्स चीए तो नीचे जाएए देखिए आपको डेली वाँ पर करेंट अफेर मिलेंगी गाइज नेवी डबल एसे सार के लिए जर्नल मेंस का पहला चेप्टर है कल्चर रिलीजिन जिसके पांच वीडियो हमने आपको दियो उपर आई बटन पर आपको मिल जाएंगी दूसरा चेप्टर है जिसकी तीन वी जील, केस्पियन जील, सतलुजील, सुपीरिया जील चार आपके पास जल्दी से अगर आपको आता है तो आप कमेंड में रिप्लाइद दीजी है और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नमबर डी मीठे पानी की सबसे बड़ी जील सुपीरिया जील होती है ठी अटाकामा, कच्छकारण, रेगिस्तान, इन में से कोई नहीं विच जील, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नमबर ए विच का सबसे सुप सुप केस्थल अटाकामा है ठीक है नेक चलते हैं क्वेस्चन नमबर 63 ज्यादा दूर गटना है त्रिकोंड की किस सी हैं, most of the accidents happen near the boundary of which triangle, Caribbean deep and Florida, Caribbean deep और Bahamas या फिर बहामास और Florida या फिर इन में से कोई नहीं, क्या होगा इसका जवाब, तो इसका जवाब होगा आपका, option number C से हो जाएगा, बहामास और Florida, ठीक है ने चलते हैं, question number 64, भारत की अधिकारिक बहासाएं कितनी हैं, guys अगर आपको English की preparation करने तो सामको 5 बजे उपर वीडियो मिलती है, daily आपको, तो उपर आए बटन पर चेक कर लिजएगा, भारत की अधिकारिक बहासाएं कितनी हैं, how many official languages are there in India, 10, 9, 23 या फिर 14, तो इसका क्या से ही जवाब हो जाएगा, इसका जवाब हो जाएगा, option number C, 23, त्रिभारत की अधिकारिक बहासाएं, तेईस हैं, question number 65, कौन सी परवत माला कस्मीर घाटी को जम्मू से अलग करती है, माथेरान, रानी खेत, गुलमर्ग, पीर पंजाल, परवत माला कौन सी है, जो कस्मीर घाटी को जम्मू से अलग करती है, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, वो हो जाएगा, option number D, पीर पंजाल एक परवत माला स्रेंडी है, जो की कस्मीर घाटी को जम्मू से अलग करती है, नेक्स चलते हैं, question number 66, 66, भारत का सबसे उत्री बिंदु कौन सा है, गुहार मोती, इंदिरा काल, की भी थू, इंदरा पॉइंट, which is the नौर्थेस्ट, पॉइंट आफ इंडिया, गुहार मोती, थोड़े सी मिस टाइप है, इंदिरा पीरियड, की भी थू, या फिर इंदर पॉइंट, जो सही जवाब हो जाएगा, option number B, इंदिरा काल, भारत का, जो सबसे उत्री बिंदु है, वो है इंदिरा कॉल, ध्यान रखेगा, next question, same है, question यह है, कि भारत का सबसे दच्छिनी बिंदु कौन सा है, गुहार मोती, इंदिरा कॉल, की भी थू, इंदिरा पॉइं वो होगा, option number D, इंदिरा पॉइंट, ठीक है, जो चलते हैं, question number 68, अरावली परवत का सर्वोच सीखर क्या कहलाता है, गुरू सीखर कहलाता है, बंजित परवत, जाबू परवत, या फिर अबू परवत, which name is given to the top of सीखर of अरावली माउंटेन, गुरू सीखर, Mounted Mountains, Mount Abu या आबू माउंटेन, चार option आपके पास, इसका जो सही जवाब हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका, option number E, अरावली परवत का सर्वोच सीखर, गुरू सीखर कहलाता है, ठीक है, next चलते हैं, question number 69, अब विसु का सबसे बड़ा द्यूप, कौन सा है, which is the largest island of the world, which is the largest island of the world, Greenland, Indonesia अगनी द्यूप, न्यूमुर्दीप, चार option आपके पास, तो इसका क्या सही जवाब हो जाएगा, विसु का सबसे बड़ा द्यूप हो जाएगा, आपका, option number A, Greenland, विसु का सबसे बड़ा द्यूप, Greenland है, largest island of the world, Greenland, ठीक है, next चलते, question number 70, उत्तर प्रदेश में सबसे नदी, नदी, घाटी, परयोजना, कौन सी है, ब्रह्मपुत, परयोजना, सिंदु, परयोजना, रिहन्त, परयोजना, तापी, परयोजना, देखिए, मैंने आपसे पिछली वीडियो बोला था, कि मेरे पास एक PDF ready रखी है, जिसमें कौन सी नदियों पर कौन सी परयोजना ह गही है, और कहां पर है, किस स्टेट में है, सारी परयोजना है, तो उसे related एक PDF है, आप लोग बोलो, तो उसको मैं upload कर देता हूँ, record करके, या फिर आप बोलो, तो मैं आपको PDF देता हूँ, एक मेट की वीडियो बनाके, PDF की link देता हूँ, PDF डाउनलोड करके पढ़ दी जल जिस बताईए, और इसका जो सही जवाब हो जाएगा, वो हो जाएगा, option number C, रिहंद परयोजना, ठीक है, ने चल दे, question number 71, diamond harbor नगर कौन सी नदी के तत पर बसा है, diamond harbor नगर कौन सी नदी के तत पर बसा है, तापी कावेरी, हुगली, गोदावरी, diamond harbor town is located near to this river, तापी का जावेरी, हुगली, गोदावरी, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, बताईए आप लोग, इसका जो सही जवाब हो जाएगा, option number C, हुगली हो जाएगा, ठीक है, हुगली, नदी के तत पर, diamond harbor नगर बसा है, जो चल ते हो, question number 72, 72, पीली नदी किस देश से हो कर जाती है from which country the yellow river passes through, Malaysia, Germany, Indonesia, चीन, पीली नदी किस देश से हो कर जाती है, तो इसका जो सही जवाब है, आप लोग बताईए, और क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब, पीली नदी, the yellow river, कहां से गुज़र के जाती है, अब वो जाती है, चीन से, option number D, C हो जाएगा, 72 का, पीली नदी, चीन देश से हो कर जाती है, 73, अरावली परवत संखला, किस नदी प्रणाली से भी भाजित है, गंगा एउम यमुना, चंबल एउम साबरमती, गंगा एउम गोदावरी, कावेरी एउम कृष्णा, अरावली mountain series is divided by which river system, गंगा एउमुना, चंबल एउम साबरमती, गंगा जिसका क्या जवाब हो जाएगा, इसका जो सही जवाब हो जाएगा, वो हो जाएगा option number B, अरावली परवत संखला, चंबल और साबरमती, नदी प्रणाली से विभाजित है, ठीक है, इन्हें चलते है, question number 74, इन में से कौन सी नदी पाकिस्तान से होकर जाती है, पाकिस्तान से कौन सी नदी होकर जाती है, कुछना तापी, नर्मदा, सतलुज, अब विच रिवर एमंग दा फॉलोइंग फ्लोज थूरू पाकिस्तान, किशना तापी, नर्मदा, सतलुज, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, 74 का वो हो जाएगा, option number D, सतलुज नदी पाकिस्तान से होकर जाती है, ठीक है, ने चलते है, question number 75, कावेरी नदी कहां गिरती है, वेर दा कावेरी रिवर फाल्स, कच्छ की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में, अरप सागर में, या फिर इनमें से कोई नहीं है, in the Gulf of, कच, in the Bay of Bengal, in the Arabian Sea, या फिनना आप, दीस कावेरी नदी कहां गिरती है, तो इसका जो सही जवाब आपको पता होगा, बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ने चलते है, question number 76, निम्न में से कौन सा परवत, जौला मुखी परवत है, हिमालय परवत, अरावली परवत, फ्यूजी परवत, या फिर रॉकी परवत, which of the following mountain is a volcanic mountain, हिमालय प परवत, माउंटेन, अरावली माउंटेन, माउंट फ्यूजी, फिर रॉकी माउंटेन, बताइए गाईज, लास्ट के यह जो five questions आप बचे हैं, यह बहुत important question होने वाले हैं, तो जल्दी से आप लोग सभी लोग हर questions reply देने की कोसिस करिए, निम्न में से कौन सा परवत, इसका जो सई जवाब है, वो है option number C, फ्यूजी परवत, माउंट फ्यूजी जॉला मुकी परवत हैं, ठीक है, नहीं चलते है, question number 77, निम्न में से कौन सा हिमाले दर्रा है, निम्न में से कौन सा हिमाले दर्रा है, बानिहाल दर्रा, पाल घाट, शने कोटा, थल गाट, वीच जो सही जवाब हो जाएगा, वो हो जाएगा, आपका बानिहाल दर्रा, ठीक है, नहीं चलते है, 78, 78 है कि जवार सुरंग किस दर्रे की नीचे बनाई गई है, जवार टरनल was constructed under which of the following passes, बानिहाल दर्रा, सिरी लंका, इसने कोटा, इसने कोटा, इसके बाद आपका है, रो ता बनाई गई है, नहीं चलते है, question number 79, question number 79 है, भारत और चीन के बीच कौन सा हिमाले दर्रा इस्तित है, which हिमाले पास is situated between India and China, इसने कोटा, तल गाट, भोर गाट, इसके बाद आपका सिपकी ला, बताएगे गाईज, भारत और चीन के बीच कौन सा हिमाले दर्रा इस्तित है, लास्ट के 5 questions बहुत important जैसे मिन आपसे बोला, तो भारत और चीन के बीच कौन सा हिमाले दर्रा आपको बताना है, और इसका जो सही जवाब है, वो है option number D, last question आज किस वीडियो का, लाल मिट्टी का रंग, लाल निमन में से किसके कारण होता है, तो वो होता है, आफी के लोहे के कारण राल मिट्टी कारण लाल होता है, तो यार बस इस वीडियो फिलाल इतना ही था, 20 questions complete करवा दिया है, और गाइस प्लीज सपोर्ट करिए, इन वीडियो को इन वीडियो में 4-5 गंटा लग जाता है बनाने में, और आपकी डिमांड पे ही मैं डेली वीडियो ड ला हूँ, और 20 questions लेके आ रहा हूँ, अगर आप support नहीं करोगे तो फिर ये series मुझे अभी के लिए रोकनी होगी, after vacancy, जब vacancies आज आती है, इसके बाद मैं फिर से start करूँगा, तो अब आप पे है, आप क्या करना चाहते हो, आप इनको चलने देना चाहते हो, फिर रोकना चाहते हो, त्यार बस इस video फिलाल इतना ही,